उत्तर प्रदेश में विधान परिशत चुनाव का रिजल्ट अनवचारिक रूप से आ चुका है उत्तर प्रदेश में विधान परिशत की 12 सीटे लिक्त हुई थी जिन पर चुनाव कराए गए थे विदान सभा की सीटों की गडित की अनुशार उत्तर प्रदेश विदान परिशत में 12 सीटों की लिए जो चुना हुए हैं उसमें सभी उम्मिद्वार निर्विरोद चुनलिये गए हैं जिसमें बीजेपी और समाजवादी पार्टी को सीटें मिली हैं उत्तरप्रदेश में विधान परिशत की 12 सीटों के लिए नामंकन का अंतिम डेट 18 जनवरी को था और वोटिंग किती थी 28 जनवरी को निधारित थी और उसी दिन सामको काउंटिंग भी वोनी थे लेकिन मैं आपको यहां पर बता दूँ कि काउंटिंग की नौबत नहीं आई उसके पीछे कारण यहां कि सभी 12 परतियासी जोएकी निवरोध चुन लिए गए हैं तो बता दे आपको इन 12 जीटों मैं कौंसी पार्टी के खाते में कितनी सीटे गई हैं तो यहां पर देखे बहुत कम है इसलिए इनको कोई सीट नहीं मिली तुत्तर प्रदीश विधान परिशत में टोटल विधान परिशत की 100 सीटे हैं और बरतमान की जो इस्थिती हो रही है यानि 12 सीटों के चुनाव के रिजल्ट आने के बाद जो इस्थिती बने गई वो इस तरीके से होगी इसमें देखिए समाजवादी पार्टी सबसे ज़् सीटे रहेंगे बरतमान में 100 सीटों में पहले सपा के पास 55 सीटे थी वहीं अगर हम बात करें बीजेपी की तो बीजेपी के पास पहले 25 सीटे थी और बरतमान में अब बीजेपी के पास 32 सीटे हो जाएंगे वहीं हम बीजेपी के बात करें बहुजन समाजवादी की तो ब पर्दमान में भी समाजवादी पार्टी अभी विधान परिश्द में यूपी में नंबर वन पार्टी देगी इसके पास सो में 51 सीटे हैं अभी देखें नौ निर्वाचित जो MLC हैं उसमें डाक्टर दिनेश शर्मा और सुतंत देव शिंग लक्षमन प्रशाद कुमर माने विंदर शिंग हैं डाक्टर दिनेश शर्मा उप्पोक मंतरी हैं यूपी के स्वतंत देव शिंग जो हैं वो अब चानते होंगे बीजेपी के प्रदेश अद्यक्ष हैं इसके अलावा अरविंद कुमार शर्मा गोविन नरान शुकला स्दालीरी विश्णोई अस्वनी त हैं वहीं आहमद हशन और राजंदर चौधरी ये समाजवादी पार्टी के हैं आहमद हशन जो है कि विधान परिशद में नेता विपक्ष हैं तो ये था उत्तरपदेश विधान परिशद चुनाओ की नतीज़ों का रिजल्ट जल्द ही हम नेक्स्ट वीडियो लेकर आने क्यों धन्यवाद